Hello friends, welcome to your own channel Civils Taiyari. आज हम बात करेंगे Russia China Financial Alliance के बारे में। यहाँ पे एक Financial Alliance से टच करता हुआ एक आज का एडिटोरियल भी आया था, उसकी भी आज हम डिस्कशन करेंगे और देखेंगे क्या Financial Alliance है, क्या इसके इम्प्लीकेशंस हैं और किस तरह से जो है चीजें बदलने को आएँगी, क्या-क्या जो है चेंजेस आएँगे, इन सब के बारे में जानकारी इकट्ठी करेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ Civils Taiyari के साथ। चल, तो चलिए देखते हैं क्या है Russia China Financial Alliance. तो देखिए, अगर हम बात करें डॉलर ट्रेड रशिया और चाइना के बीच में जो है वो डिक्लाइन कर रहा है कंटिन्यूअसली। 2015 में क्या था डॉलर ट्रेड, 90% जो रशिया और चाइना का बायलेटरल ट्रांजैक्शंस होते थे वो डॉलर्स में हुआ करते थे। 2019 से अगर आप सिनेरियो देखेंगे तो यूएसए और चाइना का जो ट्रेड वॉर हुआ और उसके बाद यूएसए ने सैंक्शंस को इम्पोज किया रशिया पे। 2014 में जो है सैंक्शंस इम्पोज किए गए थे रशिया में और साथ-साथ जो है चाइना के साथ डॉलर्स को, अ, जो है, अ, अ, ट्रेड वॉर किया गया था। इस वजह से 90% से फेल डाउन होके कितना हो गया, 51% हो गया। तो आप देखिए कि केवल 4 साल में 50 ऑलमोस्ट जो है 40% के आसपास का डिक्लाइन है, बल्कि उससे ज्यादा ही डिक्लाइन है। तो ये अब 2020 लेटेस्ट अगर सिनेरियो देखेंगे तो 40% से ज्यादा का डिक्लाइन हुआ है। तो ये कहीं ना कहीं हमें दिखाई दे रहा है कि जिस तरह से रशिया और चाइना के बीच में डॉलर का ट्रेड डिक्लाइन कर रहा है, इससे ये समझ आता है कि ये आपस में एक Financial Alliance क्रिएट करने वाले हैं, मतलब कि ये फाइनेंशियली एक दूसरे के क्लोज आ रहे हैं और ये जो है आ, काफी अच्छा नहीं होगा वर्ल्ड के लिए। तो अगर हम बात करें आ, इसकी डॉलर ट्रेड की, तो आप यहाँ से देखिए 2015 में जो डॉलर ट्रेड हुआ करती थी 90% की थी चाइना और रशिया के बीच में। 2016 में अगर आप बात करेंगे, अ, 2016 की अगर आप बात करेंगे तो आप देख सकते, देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 80% हो गई है। फिर उसके बाद अगर आप देखें 2017 में तो ये फिर भी 75% है। 2018 में अगर आप देखेंगे तो ये अगेन 75% के आसपास है। 2019 में हमने जैसे देखा था कि ये 51% हो गई है और 2020 में ये फॉल डाउन करके 46% हो गई है। तो हमने ये देखा कि फर्स्ट क्वार्टर जो 2020 का है वहां पर डॉलर का जो शेयर है ट्रेड में चाइना और रशिया के बीच में वो 50% मार्क के नीचे चला गया है। ये पहली बार हुआ है सिंस 2015 या उससे पहले भी फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि जो शेयर है डॉलर का काफी ज्यादा नीचे चला गया है। अब अगर आप बात करें परसेंटेज की, share of the dollars, euro and national currencies, मतलब रशिया चाइना का जो ट्रेड सेटलमेंट है करेंसीज में तो कितना किसमें होता है, 46% अभी भी डॉलर्स में होता है, और 30 परसेंट जो है यूरोज में होता है और बाकी जो 24 परसेंट है वो उनकी नेशनल करेंसीज में होता है। तो नेशनल करेंसीज क्या है? रूबल आपकी जो है रशिया की करेंसी है और रेनमिनबी जो है आपकी चाइना की करेंसी है। तो इनमें जो है ट्रांजेक्शन्स हुआ करते हैं रशिया और चाइना के बीच में। तो अगर हम इन दोनों का कंबाइंड देखें तो ये ऑलमोस्ट हमारा 54 परसेंट बन जाता है दोनों का कंबाइंड, यूरो और हमारा नेशनल करेंसीज का। ओवरऑल जो इम्पैक्ट है डॉलर्स का वो काफी ज्यादा कम हुआ है। तो ये चार्ट अपने आप में काफी एक टेलिंग चार्ट है और ये शो करता है किस तरह से जो एक आ, काफी ज्यादा डोमिनेंस थी डॉलर की वो ब्रेकडाउन होती हुई नजर आ रही है at least between Russia and China trade. तो अब क्यों जो है डॉलर का ट्रेड रिड्यूस हो रहा है रशिया और चाइना के बीच में? देखिए सबसे पहली बात होती है कि जो अगर कोई भी वायर ट्रांजैक्शन हो रहा है कहीं पे भी वर्ल्ड में दो नेशंस के बीच में, तो उन और उसमें जो है अगर यूएसए का डॉलर इन्वॉल्व है किसी भी पॉइंट ऑफ पॉइंट पे, तो किसी भी पॉइंट ऑफ मतलब मूवमेंट में क्या होगा कि उसकी क्लियरेंस यूएस के बैंक के थ्रू आएगी। मान लीजिए दो कंट्रीज आपस में ट्रांजैक्शन कर रही हैं और डॉलर के थ्रू ट्रांजैक्शन हो रहा है, क्योंकि डॉलर यूएसए करेंसी है तो जब भी इसका जो है क्लियरेंस होगी तो इसकी क्लियरेंस जो है यूएस के थ्रू होते हुए आएगी। और ये मेरा कहना नहीं है, ये दिमित्री डोलगिन जी का कहना है, जो कि रशिया के जो है आपके रशिया के जो सेंट्रल बैंक है उसके चेयरमैन हैं। उसके जैसे हमारे आरबीआई के गवर्नर होते हैं वैसे ये रशियन बैंक के गवर्नर के रूप में काम कर रहे हैं। और इन्होंने ऐसा कहा कि अगर कोई भी वायर ट्रांजैक्शन है दो स्टेट दो कंट्रीज के बीच में और उसमें यूएस डॉलर है तो उसको जो है क्लियरेंस मिलने के लिए यूएसए के बैंक से आना पड़ेगा। तो इस वजह से क्या होगा कि यूएसए की गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा कि अगर वो चाहे तो बैंक्स को सिर्फ ये बोलना होगा कि आप फ्रीज कर दीजिए किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को। तो बैंक अगर यूएसए चाहे तो किसी भी ट्रांजैक्शन को फ्रीज कर सकती है बस by just telling the bank. और इसी को जो है यूएस इस, इसी को जो है यूएस ट्रेड ट्रेड सैंक्शंस कहा जाता है। मतलब कि यूएसए की आ, कोई भी यूएसए अगर रिलेटेड है डॉलर्स का ट्रांजैक्शन हो रहा है तो इससे जो है यूएसए जो है सैंक्शंस लगा के कंट्रीज को सिग्निफिकेंटली इंपैक्ट कर सकती है। और ये चीज हमने देखा था रशिया के ऊपर जो है सैंक्शंस लगाए गए थे 2014 में जब इन्होंने क्रीमिया का एनेक्सेशन कर लिया था उसके बाद। इसी तरह से ईरान की आज जो हालत है उसमें एक बहुत बड़ा रोल जो है प्ले कर रहा है ईरान के ऊपर सैंक्शंस जो कि 2019 में दोबारा इम्पोज किए गए हैं। तो ये कहीं ना कहीं कंट्रीज को बहुत ज्यादा इम्पैक्ट कर देता है और इसी वजह से कंट्रीज अपने आप को डी हाइफनेट करने की कोशिश करती हैं, दूर करने की कोशिश करती हैं डॉलर ट्रेड से। अब रशिया और चाइना की Financial Alliance क्या है? तो रशिया और चाइना जो है पार्टनर कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, जिससे कि उनकी जो डिपेंडेंस है डॉलर के ऊपर वो कम हो सके। इसी को जो है Financial Alliance कहा जाता है। तो पहले ऐसा मानना था सबका कि वर्ल्ड सॉरी जो कोल्ड वॉर है उसके टाइम पे सबका मानना था कि रशिया और चाइना अगर क्लोज आए तो वो आपस में एक मिलिट्री अलायंस बनाएंगे। मिलिट्री अलायंस की बात की गई थी। उसके बाद जो है कमेंटेटर्स ने कहा कि ये इकोनॉमिक अलायंस बनाएंगे, बट क्या नजर आ रहा है कि आपस में ये Financial Alliance बनाते हुए नजर आ रहे हैं। आपस में ये फाइनेंशियल जो है इंटीग्रेशन इनका हो रहा है और ये डॉलर की डोमिनेंस को कम करने के लिए एक दूसरे के साथ डॉलर के बियॉन्ड जो है इनके ट्रांजेक्शन्स चल रहे हैं। रशिया और चाइना इसी तरह से हम कह सकते हैं कि ये DeDollarization कर रहे हैं, मतलब कि डॉलर का जो इनके आपस में जो भी बायलैटरल ट्रेड है तो उसमें डॉलर के थ्रू जो है सेटलमेंट ना करके बाकी करेंसीज में जो है ये सेटलमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस और इसी को जो है इसी इसी वजह से इनके जो रिलेशनशिप है ये एक तरह से डी फैक्टो अलायंस के फॉर्म में क्रिएट हो रहा है। तो जिस तरह से ये डॉलर से दूर भाग करके एक दूसरे के साथ एलाई करने की कोशिश कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ फाइनेंशियली जो है एक ट्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं जहां पर डॉलर को हटाया जा सके, तो ये एक अलायंस के रूप में फॉर्म हो रहा है। और इससे क्या होगा, इससे दोनों कंट्रीज को एक इंडिपेंडेंस गारंटीड होगी। दोनों कंट्रीज जो है इंडिपेंडेंटली यूएसए के डॉलर के बिना जो है और यूएसए के सैंक्शन के बिना फंक्शन कर पाएंगी। तो क्योंकि चाइना और रशिया दोनों को ही कहीं ना कहीं डॉलर की वजह से यूएसए के सामने थोड़ा सा यूएसए की डोमिनेंस में रहना पड़ता है और दोनों ही कंट्री यूएस डोमिनेंस डोमिनेंस को पसंद नहीं करती हैं। तो ऐसे में एक जो इनकी Financial Alliance है वो इनको एक फ्रीडम देगी, इनको एक जो है यूएस सैंक्शन से बचाने का काम करेगी और इसी वजह से इनके ज़्यादा जितने फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन ज़्यादा होंगे उतना ही इनका इकोनॉमिक इंटीग्रेशन भी होने आ, हो सकता है आगे। बट इसको हम देखेंगे एक अपने जो एडिटोरियल है उसमें देखेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। DeDollarization क्या होता है? DeDollarization मतलब moving away from the dollar. DeDollarization Russia की एक प्रायोरिटी है 2014 से ही, क्योंकि 2014 में जैसे मैंने आपको बताया था कि रशिया ने क्रीमिया को एनेक्स कर लिया था और उसके बाद रशिया के ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा सैंक्शंस इंपोज किए गए थे। उसके बाद से रशिया क्या कर रहा है कि वो इकोनॉमिक कॉपरेशन सर्च करने की कोशिश कर रहा है ऑल ओवर the world, जहां पर डॉलर के बिना ट्रांजैक्शंस किए जा सके। यूएसए और चाइना के ट्रेड वॉर की वजह से टैरिफ जो है चाइनीज गुड्स के ऊपर बढ़ा दिए गए हैं और इसने भी चाइना को जो है DeDollarization में पुश कर दिया। तो अब दोनों कंट्रीज की जो एक नीड थी वो सिमिलर हो गई और इसी वजह से कहीं ना कहीं DeDollarization हुआ है। अगर चाइना के ऊपर यूएसए जो है ट्रेड वॉर को इम्पोज ना करती, टैरिफ इम्पोज नहीं करती, तो शायद जो है चाइना इतने आसानी से डॉलर से मूव दूर नहीं मूव करता। हालांकि चाइना का भी ये एक पॉलिसी रही है कि चाइना जितना हो सके उतना डॉलर के डोमिनेंस से दूर रहना चाहता है, बट फिर भी वो उतना आसान नहीं होता डॉलर के डोमिनेंस से दूर होना अगर यूएसए जो है ट्रेड वॉर चाइना के साथ नहीं करता, क्योंकि दोनों की नीड्स सिमिलर हो गई थी, दोनों के पास जो है डॉलर्स के, दोनों जो है डॉलर से मूव करना चाहते हैं अलग, और इसीलिए DeDollarization का मूवमेंट हुआ दोनों कंट्रीज में, जिसने दोनों कंट्रीज को बाकी करेंसीज एक्सप्लोर करने के लिए मजबूर किया। और इसी वजह से हम देख सकते हैं कि दोनों कंट्रीज यूरो और आपस में नेशनल करेंसीज के थ्रू ट्रांजैक्शन को सेटल करने की कोशिश कर रही हैं। अब रशिया और चाइना की 2014 से ही करेंसी स्वैप डील भी हुई थी। तो 2014 में क्या हुआ कि रशिया और चाइना ने तीन जो है तीन साल के लिए करेंसी स्वैप डील की थी। टोटल रेनमिनबी 150 बिलियंस की की थी, जो कि 24.5 बिलियन यूएस डॉलर्स के आसपास आएगा। तो इसका मतलब क्या होता है, करेंसी स्वैप का मतलब होता है कि आप फॉरेन एक्सचेंज में जाए बिना, फॉरेन करेंसी में जाए बिना आपके पास जो है करेंसीज होंगी एक दूसरे कंट्रीज की, एक दूसरे के साथ ये स्वैप कर लेंगे, चेंज कर लेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे, जिससे कि आपको जो है वो करेंसी लेने के लिए फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में ना जाना पड़े। और फिर ये जो आपके पास स्टॉक होगा करेंसीज का, इसके थ्रू आप जो है अपने ट्रांजेक्शन्स को सेटल कर सकते हैं। इस बार इस डील ने क्या एनेबल किया कि कंट्रीज जो है एक दूसरे का करेंसीज को एक्सेस कर सकती है बिना फॉरेन एक्सचेंज मार्केट से परचेज किए हुए। डील को, क्योंकि ये चार साल, तीन साल की डील थी तो 2017 में एक्सपायर हो गई थी और 2017 में फर्दर इसको तीन साल के लिए मतलब कि 2020 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। अब आप देखेंगे आगे कि अगेन ये जो है एक्सटेंड कर दी जाएगी। 2019 में रशिया और चाइना के बीच में एक और जो है डील साइन हुई थी और जिसने डॉलर को रिप्लेस करने की बात की है नेशनल करेंसीज से। इंटरनेशनल सेटलमेंट कोई भी अगर रशिया और चाइना के बीच में होता है तो ये डील की गई है जी जिनपिंग के विजिट के दौरान कि वो लोग जो है आपस में इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन के दौरान डॉलर्स को जो है अलग कर देंगे, वो डॉलर के बिना ट्रांजेक्शन करेंगे और मोस्टली जो है वो अपनी नेशनल करेंसीज के थ्रू ट्रांजेक्शन करेंगे, मतलब कि रूबल और रेनमिनबी में ट्रांजेक्शन किया जाएगा। ये 2019 में डील साइन हुई थी। ये जो अरेंजमेंट है, इस ये अरेंजमेंट का कहना आसान है बट इतना करना इसको इतना इजी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ज्यादातर जो ट्रांजेक्शन होते हैं इंटरनेशनल वो स्विफ्ट मैकेनिज्म के द्वारा सेटल किए जाते हैं और जो स्विफ्ट मैकेनिज्म है वो यूएसए कंट्रोल्ड मैकेनिज्म है, तो इसीलिए दोनों कंट्रीज को जो है एक ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म सर्च आउट करना पड़ेगा जिससे कि वो रू, रूबल और रेनमिनबी में ट्रांजेक्शन्स कर सकें।
रशिया बेसिकली क्या कर रहा है? रशिया जो है रेनमिनबी के रिजर्व्स को इकट्ठा कर रहा है और डॉलर्स के रिजर्व को कम कर रहा है। जैसे आप देख सकते हैं 2019 में रशिया का जो सेंट्रल बैंक है उसने ये रिवील किया था कि उसने डॉलर की होल्डिंग्स को 10 बिलियन तक कम कर दिया है। मतलब कि जो डॉलर के एसेट्स थे ऑलमोस्ट हाफ ये गिव अप कर दिए हैं रशिया ने। अगर आप दूसरी, वहीं दूसरी ओर बात करें रेनमिनबी की, तो इसके जो शेयर हैं ये रशिया के फॉरेन एक्सचेंज में बढ़ गए हैं। पहले 5% तक ये होल्ड करते थे, आज 15% तक होल्ड कर रहे हैं रेनमिनबी के शेयर्स को। इससे क्या होगा कि रशिया जो है ऑलमोस्ट इससे आधा क्वार्टर मतलब कि 25% जितने भी शेयर हैं रेनमिनबी के आउटसाइड चाइना उनको होल्ड कर रहा है ये कंट्री रशिया। तो रशिया एक ऐसी कंट्री है जो कि सब आउटसाइड चाइना सबसे बड़े जो है रशियन सॉरी चाइनीज करेंसी के रिजर्व्स को होल्ड कर रहा है आज की डेट में, और वहीं दूसरी ओर वो डॉलर्स की जो होल्डिंग है उसको कम करता हुआ नजर आ रहा है। तो रेनमिनबी एक्यूमुलेट कर रहा है रशिया में, क्योंकि रेनमिनबी को वो यूज कर रहे हैं चाइना के साथ सेटलमेंट्स को सेटल करने के लिए, और क्योंकि अब चाइना के साथ उनके लिए नीड डॉलर्स की नहीं है तो वो डॉलर का रिजर्व कम करते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या डॉलर को रिप्लेस करना इजी होगा? अब देखिए डॉलर के पास तीन एडवांटेजेस होती हैं। पहला, डॉलर की जो वैल्यू है वो जल्दी डेप्रिशिएट नहीं होती है। डॉलर अपनी वैल्यू को ऑलमोस्ट सिमिलर रखता है, जो बाकी करेंसीज के लिए ऐसा नहीं हो पाता। बाकी करेंसीज में हम जो है वैल्यूज को चेंज, वैल्यूज फ्लक्चुएट बहुत ज्यादा होती हैं, बट डॉलर की वैल्यू बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं होती है। तो ये एक एडवांटेज है जो कि डॉलर एंजॉय करता है। दूसरी एडवांटेज ये है कि साइज जो है यूएसए का काफी बड़ा है, तो यूएस इकोनॉमिक डोमेस्टिक इकोनॉमी शायद वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, शायद नहीं सबसे बड़ी इकोनॉमी है। तो ऐसे में कोई और करेंसी आसानी से रिप्लेस नहीं कर पाएगी यूएसए डॉलर्स को। तीसरी चीज क्या है कि फाइनेंशियल मार्केट जितने डीप हैं यूएसए में, जितने लिक्विड हैं और जितने ओपन हैं, उतना किसी और करेंसी के मार्केट में हमें नहीं मिलता है, जिस वजह से डॉलर्स ऑब्वियसली एक अट्रैक्टिव जो है फाइनेंशियल होल्डिंग है और एक अट्रैक्टिव करेंसी स्टॉक रिजर्व है जिसको कंट्रीज होल्ड करके रखना चाहती हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि डॉलर की ये एडवांटेज होने के बावजूद, क्योंकि यूएसए जो है डॉलर की इस एडवांटेजेस के बेसिस पे वो उसको आउटस्ट्रेच करके इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाने की कोशिश करता है, उससे क्या होगा कि कंट्रीज एक दूसरे के साथ मिलके डॉलर को बॉयकॉट करने लगेंगी और इसी को DeDollarization कहा जाता है। ये मूवमेंट अभी ऑलरेडी हमें रशिया और चाइना में होता हुआ नजर आ रहा है। एक और कंट्री है जहां पे DeDollarization है और वो कंट्री है ईरान। ईरान को भी आपको याद होगा कि ईरान जब इंडिया ईरान के साथ ऑयल परचेज कर रहा था तो ईरान को जो है पेमेंट्स इंडियन करेंसी में किया जा रहा था, क्योंकि डॉलर्स में हम पेमेंट नहीं कर सकते थे। तो ईरान भी इसके साथ अगर नेक्सस बना लेता है और, और कुछ और कंट्रीज अगर ऐड हो जाती हैं तो इससे जो है डॉलर के वर्चस्व पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ा होगा। डॉलर की जो डोमिनेंस है इंटरनेशनल मार्केट में वो कम हो जाएगी।
हालांकि इजी नहीं है, टाइम लगेगा, बट ये टोटली डुएबल है और ये तब ज्यादा डुएबल हो जाएगा जब कंट्रीज जो है डॉलर से मूव करने लगेंगी अपनी डोमेस्टिक रीजंस की वजह से, और जो कि उनको बहुत जल्दी मिल भी जाएंगे जिस तरह से यूएसए चल रहा है। इससे एक रिलेटेड आज एडिटोरियल आया था विजय गोखले जी का, बहुत अच्छा एडिटोरियल था। एडिटोरियल है China Russia ties as a major determinant. अगर हम चाइना और रशिया की टाइज की बात करें और उनमें देखें कि क्या-क्या चीजें डिटरमाइन करती हैं उनकी टाइज को, तो और साथ-साथ अगर इंडियन पॉलिसी के ऊपर देखें कि किस तरह से वो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के कैलकुलस को चेंज करेंगी, तो बहुत सारी हमें इंसाइट देखने को मिलेगी। अब देखिए, अगर हम बात करें Russia Chinese president Xi Jinping की, तो उन्होंने डिस्क्राइब किया था कि जो भी हमारा व्लादिमीर पुतिन को जो है उन्होंने बोला था बेस्ट फ्रेंड और कलीग। और उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो आज के टाइम में जितना क्लोजली लिंक्ड है, बहुत ही क्लोजली जितना ये लिंक्ड है, जहां हम Financial Alliance की बात कर रहे हैं, ये इससे पहले जो है रशिया और चाइना के बीच में इतनी ज्यादा जो एक वार्मथ है वो नहीं देखी गई थी। अब अगर हम एक की ट्रायंगल की बात करें, ट्रायंगल सा अगर हम बनाएं जहां पर एक ओर अमेरिका है, दूसरी ओर रशिया है और तीसरी ओर अगर हम चाइना को रखें, तो ये ट्रायंगल जो है, ये तीन कंट्रीज का ट्रायंगल इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें अगर हम देखें तो मोस्ट ऑफ the part अगर 1950 से अभी तक के लिए देखें तो रशिया और अमेरिका के बीच के जो रिलेशंस हैं, इन्होंने वर्ल्ड रिलेशंस को बहुत ज्यादा अफेक्ट किया है। अमेरिका के जो कोल्ड वॉरियर्स थे उनका उनका कहना था कि अगर अमेरिका को जीतना है तो विक्ट्री जो है, विक्ट्री की रोड पैकिंग से होके जाएगी, और आज जो है क्रेमलिन भी वही बिलीव करता है, रशिया भी यही बिलीव करता है कि अगर रशिया को रिवाइव करना है तो उसकी रोड भी पैकिंग मतलब कि चाइना से होती हुई जाएगी। तो अमेरिका और रशिया दोनों ही का ये मानना है कि अगर उनको जो है डोमिनेट करना है वर्ल्ड में तो उसमें रशिया का एक साथ, सॉरी चाइना का साथ होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया इस ट्रायंगल का हिस्सा नहीं है क्लियरली, बट इस ट्रायंगल के जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो इंडिया के लिए सबसे ज्यादा होते हैं। इसीलिए हमें पता होना चाहिए कि रशिया और चाइना का जो रिलेशनशिप है वो किस तरह से मूव आउट करेगा, जिससे कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी की कैलकुलस है वो ठीक से हम कैलकुलेट कर सकें, हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो हम ठीक से डेवलप कर सकें। कोविड से पहले भी अगर हम देखें तो इस ट्रायंगल के जो डायनेमिक्स थे वो चेंज कर रहे थे। देखिए, उसका एक बड़ा रीजन था कि अमेरिका जो कि मतलब कंट्रोल, अमेरिका का कहीं ना कहीं चाइना के साथ एक दूरियां बननी शुरू हो गई थी, क्योंकि चाइना जो है डोमिन एक अज्यूम, चाइना ने एक डोमिनेटिंग पोजीशन अज्यूम करना शुरू कर दिया था। दूसरा ये था कि सोवियत यूनियन के डिसइंटीग्रेशन के बाद रशिया की जो थ्रेट थी वो कम हो गई थी चाइनीज की आईज में, और इन दोनों ट्रेंड्स की वजह से कहीं ना कहीं रिसेंट रिलेशंस जो है China Sino US relations change हुए हैं।
अब अगर हम बात करें कि किस तरह से इनकी दोस्ती है, रशिया और चाइना की जो पार्टनरशिप है उसके तीन पिलर्स हैं। तो pillars of Russia China partnership हम तीन जो है लिख सकते हैं। पहला पिलर है आपका ट्रेड, एक्सपैंडिंग ट्रेड, जो हमने अभी देखा कि किस तरह से इनका ट्रेड एक्सपैंड कर रहा है। दूसरा है इनका पीसफुल बाउंड्री, ठीक है, पीसफुल बाउंड्री हो गया दूसरा। और तीसरा जो पिलर है इस अलायंस का वो है एक distrust of America, distrust of USA. तो यूएसए की जो दूरी है, यूएसए का जो एक डिस्ट्रस्ट है, यूएसए से जो इनकी दोनों की प्रॉब्लम्स हैं, उस वजह से ये तीन पिलर्स हैं जिसकी वजह से ये दोनों क्लोज आए हैं या पार्टनरशिप इनकी इतनी ज्यादा क्लोज हुई है और ये Financial Alliance की यहाँ पे बात की जा रही है। अगर हम इनको, इन तीनों को अगर हम एक एक करके देखें तीनों पॉइंट्स को, तो हमें ये पता चलेगा कि जो वेस्टर्न सैंक्शंस थे उन्होंने कहीं ना कहीं रशिया को चाइना से थोड़ा सा क्लोज पुश किया है। जो अभी इतनी देर से हम देख रहे थे कि Financial Alliance का जो जेनेसिस है 2014 के सैंक्शंस के बाद से आई है और उसके बाद से हमने देखा कि 2015 से लेकर के 2020 तक 90% से जो डॉलर की होल्डिंग थी, डॉलर का जो ट्रांजैक्शन था रशिया और चाइना के बीच में, वो कम होकर के अभी फिलहाल 46% इन 2020, फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2020 ये फिगर अभी तक आ चुकी है। दूसरा, साथ साथ अगर आप देखेंगे कि जो प्राइसेस हैं ऑयल के वो फॉल डाउन कर रहे हैं और रशिया एक ऑयल और गैस की सप्लाईज को का एक बड़ा सप्लायर है, तो इस वजह से रशिया की जो इकोनॉमी है उस वो भी सफर करती हुई नजर आ रही है। और तीसरा क्या है कि रशिया का जो एक्सपोर्ट था यूरोप में वो कहीं ना कहीं फॉल डाउन कर रहा है। जो गैस एक्सपोर्ट्स करते थे यूरोप में उसमें कमी आई है और इसी वजह से वो काफी ज्यादा जो है चाइनीज के ऊपर डिपेंडेंट होते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप देखें रशिया की या यूरोपियन यूनियन की, तो ये बाइपोलर वर्ल्ड ना तो रशिया के लिए अच्छी होगी। बाइपोलर वर्ल्ड मतलब एक ऐसी वर्ल्ड जहां पर ये दो पोल्स रह जाएं, अमेरिका और यू चाइना रह जाए, तो ये बाइपोलर वर्ल्ड ना तो दुनिया के लिए अच्छी है और ना ही रशिया के लिए अच्छी है, ना ही यूरोप के लिए अच्छी है। बट यूरोप और रशिया की जो दूरी है वो कहीं ना कहीं इस बाइपोलर वर्ल्ड को क्रिएट करती हुई नजर आ रही है। रशिया कहीं ना कहीं चाइना को स्ट्रेंथन करती हुई नजर आ रही है इस स्ट्रैटेजिक ट्रायंगल में। तो इस स्ट्रैटेजिक ट्रायंगल में अगर ये दोनों क्लोज हो जाते हैं और इन दोनों की बनती नहीं है, ठीक है, ये दोनों अगर क्लोज हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं जो एक घाटा होगा, अमेरिका थोड़ा सा वीकेन होगा और इक्वली आपका रशिया भी वीकेन होगा, क्योंकि ये ऑपोजिट पोल्स पे हैं, आप देख सकते हैं ऑपोजिट पोल्स में है। इस सबसे फायदा किसको मिलेगा? चाइना को फायदा मिलेगा। और रशिया के जो इसी वजह से रशियन एक्सपर्ट्स का कहना है कि जो वेस्टर्न सैंक्शंस हैं उनके बाद रशिया और चाइना की जो ट्रेड है वो ऑलमोस्ट डबल हो गई है। और ट्रेड की हम बात कर रहे हैं तो ये ये हमारी जो ट्रेड है ये डबल हुई है रशिया और चाइना की, ऑलमोस्ट 108 बिलियन डॉलर्स की ट्रेड हमने देखा है पिछले चार पांच सालों में।
इसी तरह से हम अभी बात कर रहे थे कि रशिया के सेंट्रल बैंक ने किस तरह से चाइनीज करेंसी रिजर्व्स को बढ़ा दिया है, 5 से 15% ऑलमोस्ट कर दिया है। उसके अलावा चाइना जो है जर्मनी को सरपास करते हुए प्रिंसिपल सप्लायर बन गया है इंडस्ट्रियल प्लांट एंड टेक्नोलॉजी का, जो अपने आप में एक बड़ी बात है। ये सारी जो इकोनॉमिक पॉजिटिव्स हैं ट्रेड की, इस वजह से ये समझ में आ, इस वजह से कहीं ना कहीं चाइना और रशिया क्लोज होते हुए नजर आ रहे हैं और इसी वजह से कहा जा रहा है कि शायद चाइना और रशिया एक स्ट्रैटेजिक अलायंस को क्रिएट करेंगे। हालाँकि Financial Alliance तो इन्होंने क्रिएट, क्रिएट की ही है, बट स्ट्रैटेजिक कन्वर्जेंस इनके बीच में दिखती, दिखती हुई नजर आ रही है। मतलब क्योंकि इनके जो ऑप्शंस है वो सिमिलर है, इनके जो इंटरेस्ट है वो काफी कन्वर्ज कर रहे हैं, तो इसी को हम स्ट्रैटेजिक कन्वर्जेंस बोलते हैं। कोऑर्डिनेटेड एक्शन जो मल्टीलेटरल फोरम्स में रहा है रशिया और चाइना का, उसके अलावा जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज इन्होंने कंडक्ट की हैं रशिया और चाइना ने मिलके, और साथ साथ तीसरी वर्ल्ड में, तीसरी कंट्रीज में जो इनकी एक्टिविटीज है, जैसे कि ईरान में आप देखिए इस वक्त चाइना भी काफी एक्टिव है और रशिया हमेशा ईरानियन जो वहाँ पे जो भी ईरानियन सत्ता है उसकी काफी प्रोएक्टिवली काम करती है। तो ई थर्ड कंट्रीज में भी इनकी जो है अलायंसेस नजर आ रही हैं, दोनों मिलकर के साथ साथ काम करती हुई नजर आ रही हैं। तो ये रीइंफोर्स करता है इस बिलीफ को कि रशिया और चाइना स्ट्रैटेजिक अलायंस बना सकते हैं। अब इसमें एक फैक्ट जिसको हमने देखा नहीं है वो है कि पावर गैप जो है वो थ्रेटन करता है कि रशिया का जो पावर गैप काफी ज्यादा होता हुआ नजर आ जाएगा रशिया और चाइना के बीच में। स्पेसिफिकली जो चाइना का जो ग्रोथ है ये पीसफुल राइज नहीं है चाइना का। चाइना की जो ग्रोथ है वो रशिया के पेरिफेरल रीजन्स में ग्लोबल पावर के रूप में चाइना उभरती हुई नजर आ सकती है। रशिया अपने आसपास के रीजन को काफी ज्यादा जो है जेलसली गार्ड करता है और इसीलिए रशिया चाहता है कि जो भी नेक्स्ट वर्ल्ड ऑर्डर हो वो यूरेशियन अरेंजमेंट होना चाहिए, यूरोपियन और यूरोपियन और एशियन अरेंजमेंट होना चाहिए और उसके सेंटर में रशिया हो। तो ऐसे में जो एक चाइना की राइज है वो कहीं ना कहीं रशिया के लिए भी थ्रेट है और यूएसए की जो यूएसए लेड हेगमनी है इसको जो है डिमोलिश करने की इच्छा रखता है रशिया, बट उसमें अपने आप को छोटा जूनियर पार्टनर के रूप में रशिया इमर्ज नहीं करना चाहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं फॉर्मल अलायंस जो है इतनी जल्दी रशिया और चाइना के बीच में नहीं बनेगा, एटलीस्ट स्ट्रैटेजिक अलायंस तो नहीं बनेगा। अब अगर हम रशिया के राइज की बात करें और चाइना के अनईज की बात करें तो यहाँ पे अगेन तीन पिलर्स हैं जिसकी वजह से ये जितना हमें अच्छा लग रहा है, ये जो तीन पिलर्स हमने देखे जिस वजह से ये क्लोज आए हैं या फिर इनकी अलायंस बनती हुई नजर आ रही है, इसी तरह से तीन और पिलर्स हैं जिस वजह से, जिनके चलते हुए शायद इनकी अलायंस इतनी तेज नहीं इमर्ज होगी या इतनी स्ट्रांग नहीं होगी। ये तीन पिलर्स ये हैं कि सबसे पहला है कि ऑल्दो पीसफुल बाउंड्री डिस्प्यूट हो चुका है, बाउंड्री रिजॉल्यूशन पीसफुल है, बट फिर भी एक बहुत बड़ा जो तबका है चाइना में वो ये मानता है कि रशिया के जो जारिस्ट नेशन था, जो जार्स थे, उन्होंने ह्यूमिलेट किया था रश-, अ, चाइना को, और जो चाइनीज, अ, के ऊपर कहीं ना कहीं, अ, पास्ट सेंचुरीज में रशिया का जो एक कंट्रोल रहा था वो अभी भी चाइना के लिए एक नेशनल ह्यूमिलिएशन है। और इसी वजह से रशिया को जो है चाइना के, के कन्वर्जेंस में ये एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और ये कहना है फू, अ, फू यिंग का, जो कि काफी, जिन्होंने एक ऐसे जो है लिखा था 2016 में, और उन्होंने एक्नॉलेज किया था कि चाइना की राइज से इवन रशिया को डिस्कम्फर्ट क्रिएट हुआ है। जहाँ एक और रशिया का मतलब जहाँ एक और चाइना का ये मानना है कि इन्होंने हमें रूल किया है, वहीं रशिया का भी ये मानना है कि ये रूल्ड कंट्री थी और इसका राइज जो है हमारे बलबूते पे नहीं होना चाहिए। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं, हिस्टोरिकल ग्रीवियंसेस हैं, हालाँकि फॉर्मल रिजोल्यूशन हो चुका है, बट अभी आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले ही ऑलमोस्ट जो रशिया के किसी, सॉरी चाइना के एक जो है वुल्फ वॉरियर ने जिक्र किया था 6 लाख स्क्वायर माइल्स की चाइनीज टेरिटरी का, जिसको फिलहाल जो रशिया के कंट्रोल में है, जैसे व्लादिवोस्तोक का जो रीजन था उसके बारे में कोई कमेंट किया गया था, जिसके तरफ से जो है काफी तीखी प्रक्रिया आई थी मॉस्को की तरफ से। तो ये सब चीजें जो है कहीं ना कहीं उतना ये जो हमारा सेकंड पिलर था इसको वीकेन कर देती हैं। अब हमने फर्स्ट पिलर की बात की थी, ट्रेड की बात की थी। अगर आप ट्रेड की बात करें तो ट्रेड में भी देखिए, जहाँ रशिया को एक, रशिया के फेवर में है, सरप्लस है ट्रेड, फिलहाल मार्जिनल सरप्लस होता है रशिया के लिए, बट रशिया जो है ज्यादातर कच्चे चीजों को बेचता है, कच्चा ऑयल और बाकी जो है एक्सपोर्ट्स जो है इनके रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट होता है ऑयल एंड गैस का, जबकि चाइना से जो इंपोर्ट्स आते हैं वो cutting edge technology, technological imports आते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी इवन दो ट्रेड में बाई वॉल्यूम रशिया को फायदा है, बट ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो चाइनीज डोमिनेंस है, जिस वजह से ये रिलेशन इवन ट्रेड का इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग पिलर नहीं है। तीसरी बात करी थी हमने डिस्ट्रस्ट ऑफ यूएसए की। अगर आप डिस्ट्रस्ट ऑफ यूएसए की बात करें तो ये जो डिस्ट्रस्ट है ये तभी तक होगा जब तक अभी फिलहाल ट्रंप की सरकार है। दोनों कंट्रीज वेट एंड वॉच के मोड में है और हो सकता है कि with the change of power, जैसे हमने पहले देखा था कि बराक ओबामा के टाइम में और ट्रंप के अर्ली टाइम्स में रशिया और यूएसए थोड़े से क्लोज आए थे, तो ऐसा पॉसिबिलिटी है कि with the change in the power USA और जो बाकी कंट्रीज हैं रशिया या फिर चाइना यूएसए के दोबारा क्लोज चली जाएँ। तो इस वजह से तीनों ही पिलर्स शेकी हैं और जिससे ये प्रूव होता है कि इनके रिलेशंस जितना दिखाई देता है उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है।
तो इसी वजह से अगर हम बात करें, फिर बात होती है कि डिफेंस का जो एक इनकी डील हुई है S four hundred missile system की, उसको एग्जाम्पल दिया जाता है कि इनके बीच में एक स्ट्रैटेजिक अलायंस क्रिएट हो रहा है। बट शायद अगर आप सेल की बात करेंगे तो रशिया और भी बहुत सारी कंट्रीज को इस तरह की मिसाइल सिस्टम्स ने रशिया ने सेल किए हैं और बहुत कोई बड़ा एक मेजर इक्विपमेंट इनको चाइना को सेल सेल नहीं किया है। वो इंडिया के साथ एक बड़ी डिफेंस पार्टनरशिप है, उतनी बड़ी डिफेंस पार्टनरशिप अभी फिलहाल रशिया और यूएसए चाइना की नहीं है। चाइना और रशिया के जो रिलेशनशिप है ये एक सब्सटैंशियल एक्सपेंशन है बायलेटरल कोऑपरेशन का। तो हमने अभी भी देखा था अपने इस एडिटोरियल में और उसके बियॉन्ड इस पूरे लेक्चर में हमने देखा था फाइनेंशियल जो इनकी क्लोजनेस थी उसकी बात की थी। उसी बात को विजय गोखले जी जो है रिट्रेट जो है बढ़ाते हुए कह रहे हैं कि रशिया और चाइना के जो रिलेशनशिप अभी क्लोज आए हैं ये सिर्फ एक बायलेटरल कोऑपरेशन का एक्सपेंशन है और इसमें जो है कहीं ना कहीं असिमेट्रिकल एक्सपेंशन है ये, और यहाँ पे चाइना की प्री एमिनेंस होगी। उसके साथ साथ रशिया के बैकयार्ड में जो चाइनीज इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है उससे कहीं ना कहीं रशिया को एक रियल डेंजर है कि वो चाइना का एक जूनियर पार्टनर बन सकता है। इंडिया और रशिया की अगर आप टाइज की बात करें तो इंडिया और रशिया के टाइज काफी ट्रस्टवर्दी हैं। हमारे बीच में किसी भी, क्योंकि रशिया हमारा एक ट्रस्टवर्दी डिफेंस सप्लायर है, उसके अलावा हमारे बीच में किसी भी तरह के पॉलिटिकली एग्नोस्टिक रिलेशनशिप नहीं है। कॉमर्शियली मोटिवेटेड रशिया हो सकता है कि हमारे कंसर्न्स को चाइना के साथ शेयर ना करे, बट फिर भी जो प्रिंसिपल फैक्टर है रशिया और चाइना की रिलेशनशिप में वो पूरी तरह से फाइनेंशियल और कॉमर्शियल है। उनकी स्ट्रैटेजिक जो है अलायंस नहीं है, नेचुरल पार्टनरशिप नहीं है उनके बीच में। स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप जो है इंडिया के रशिया के साथ तभी बन सकती है जब एक फंडामेंटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना आए। और ये अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया और रशिया के बीच में कोई भी फंडामेंटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, हमारी शेयर्ड बिलीव्स हैं और इसी वजह से आ, ये जो एक इंडिया और रशिया का जो रिलेशनशिप है वो अभी भी स्ट्रांग है। हालाँकि इंडिया को थोड़ा सा वॉचफुल रहना होगा क्योंकि जितना ज्यादा हम एलाइड थे रशिया के साथ उतना अलायंस हमारा अभी कम हुआ है और ऑब्वियसली हर कंट्री ट्रेड को एक बड़ा महत्व देता है, कॉमर्स को एक बड़ा महत्व देता है। तो इसीलिए हमें ये देखना होगा कि हमारा जो गार्डन ऑफ फ्रेंडशिप है उसको हम कंसिस्टेंटली टेंड करते रहे, वो इंडिया के हित में होगा और इससे जो है हमारे रिलेशनशिप पे आँच नहीं आएगी और इसी वजह से रशिया भी इस तरह की कोई मेजर डील नहीं करेगा जो इंडिया के इंटरेस्ट के अगेंस्ट जाए। फॉरेन पॉलिसी में कॉन्स्टेंटली चाहे कोई भी जो है ऑल टाइम ना तो फ्रेंड्स होते हैं ना ही एनिमीज होते हैं, और अगर कोई फ्रेंड है तो उसकी फ्रेंडशिप को कॉन्स्टेंटली टेंड करना होता है और कोई एनिमी है तो उससे हमेशा वॉचफुल रहना होता है। यही इंडिया को अप्लाई करना होगा और एक जो फ्रेंडशिप है उसको मजबूत करना होगा, ऐसा इस एडिटोरियल में लिखा हुआ था। तो जो भी जितना भी अभी रशिया और चाइना के बीच में चल रहा है अलग अलग एंगल से मैंने आपको बता दिया है। I hope आपको समझ आया हो। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करना ना भूलें। प्लीज मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप शेयर करना ना भूलें।